So hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का हमारी ब्रांड न्यू सीरीज में। पहले इस सीरीज का नाम है Noob To Pro और ये है पार्ट नंबर 17, जिसके अंदर हम सब बात करने वाले हैं gyroscope से रिलेटेड एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। तो बिना किसी तरीके वीडियो की शुरुआत करते हैं।
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
तो भाई लोग हमारा पॉइंट नंबर फर्स्ट है डिसएडवांटेज ऑफ जायरो। तो भाई लोग डिसएडवांटेज ऑफ जायरो मैंने फर्स्ट इसलिए रखा क्योंकि आपको पहले से पता होगा कि एडवांटेज या डिसएडवांटेज क्या होते हैं, बट जहां तक मुझे लगता है, जब तक मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं, क्यों लोग इंप्रूव नहीं कर पा रहे, सबसे मेन कारण है ट्रेनिंग, क्योंकि वो अपने गेम को टाइम नहीं दे रहे। टाइम क्या दे रहे हैं, क्लासिक खेल रहे हैं, टीडीएम खेल रहे हैं, लड़ाइयाँ कर रहे हैं, या फिर किसी की स्ट्रीम देख रहे हैं, या फिर यूट्यूब पर टाइम स्पेंड कर रहे हैं। अगर आप सच में gyroscope के बारे में सीखना चाहते हैं ना, तो मैं आपको एक भरोसा दिलाता हूँ, ये वीडियो पूरी देख लेना, उसके बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं होगी। तो ये आपका डिसएडवांटेज है। आपको समझ है कि gyroscope क्या है, कोई नई बात मैं नहीं बताने वाला, क्योंकि लोगों ने पहले ही वो वीडियो बना रखी है। बट मैं आपको ये बताने आया हूँ कि आप वो चीज़ को प्रॉपर समझे। अगर आपको समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको Discord पे आके स्पेशली खुद समझा दूंगा। बट समझे उस चीज को जिससे आपको बार बार यूट्यूब पे वो सर्च करने की जरूरत ना पड़े और हमको भी थोड़ी दिक्कत ना आए बार बार वीडियो वही सेम वीडियो बनाने में। तो <laughs> तो चलते हैं पॉइंट नंबर सेकंड पे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं gyroscope कहते किसे हैं, व्हाट इज gyroscope. तो बेसिकली चार डायरेक्शन होती है जहां पर अपने फोन को आप टिल्ट कर सकते हैं, एक लेफ्ट और राइट और एक ऊपर और नीचे। अब कुछ 69 प्लेयर्स ये सोचेंगे कि यार ऊपर नीचे की बात हो रही है, तो भाई ऐसा कुछ बात नहीं हो रही, फोन को टिल्ट करने की बात हो रही है। यानी कि आप ऊपर करेंगे तो आपका रिकॉइल कंट्रोल होगा और आप डाउन करेंगे तो आपका नॉर्मल हो जाएगा, तो और लेफ्ट राइट करेंगे तो आपका एम ट्रांसफर करने में आप हेल्प होगी। तो होप आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा, और नहीं समझ आया तो कमेंट कर देना, पूरा ध्यान से समझना। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है एडवांटेज ऑफ जायरो, यानी कि अगर आप एडीएस प्लेयर हो और gyroscope पे शिफ्ट हो रहे हो तो आपको फायदा क्या हो रहा है, क्योंकि फायदे के बिना ना कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता, जब इसीलिए मैं आपको फायदा बता रहा हूँ। तो फायदा अपना यह है कि मोस्टली प्लेयर जहां तक मैंने देखा है ना, सबके पास एंड्रॉइड Device है जो Bgmi या pubg खेल रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप रिकॉइल अच्छे से कर सकें, रिकॉइल कंट्रोल आप अच्छे से कर सकें, या फिर आप अपने गेम प्ले को थोड़ा सा भी इंप्रूव करना चाहते हैं या फिर कॉम्पिटिटिव खेलना चाहते हैं, तो अब मैं आपको सजेशन दूंगा जायरो में शिफ्ट हो जाओ बिना सोचे समझे। क्यों? क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि एंड्रॉइड Device जो कॉम्पी खेलते हैं या फिर लास्ट जोन की जो फाइट होती है कॉन्करर में भी आपने देखी होगी, तो उसमें क्या सीन होता है कि वहां पर ना पसीना आने लग जाता है, हाथ स्वेट करने लग जाते हैं, हाथों में पसीना आ जाता है, जिसकी वजह से कई बार ना अगर आप एडीएस प्लेयर हो तो आपको पसीने की वजह से ना आप बंदे पे एम नहीं कर पाते। और सबसे मेन जो प्रॉब्लम होती है ना, लैग की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, लैग हो जाता है लास्ट जोन में, तो स्प्रे प्रॉपर नहीं हो पाता। तो इसीलिए अगर आप जायरो से रिकॉल कंट्रोल करोगे ना तो वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो होप आपको ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो अब हम बात करते हैं सबसे मेन चीज़ के बारे में, यानी कि Sensitivity. Sensitivity अगर आपकी परफेक्ट है, आपको जच रही है वो Sensitivity, तो आप उससे कैसे भी रिकॉइल करें या फिर कैसे भी स्प्रे दे, आपका एक्यूरेट स्प्रे जाने वाले हैं। तो अगर आपको Sensitivity सेट करनी है तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ आ जाना है और आपको स्कारल उठा लेनी है without attachment six X, four X और साथ में रेड डॉट के साथ। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको करना है तीन टारगेट चूज कर लेने, एक सौ मीटर का, एक दो सौ मीटर का, एक तीन सौ मीटर का। सौ मीटर में आपको क्या करना है, सौ मीटर में आपको पहले रेड डॉट की स्प्रे दे के देखना है, स्प्रे देना है, टैप टैप मत देना, स्प्रे देना सौ मीटर के अंदर। उसके अंदर आपको देखना है कि कितना एक्यूरेट आपका स्प्रे जा रहा है अगर आपकी Sensitivity फुल है तो। और अगर आपको Sensitivity प्रॉपर सेट करनी है तो पहले से मैंने उसके लिए वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन में वीडियो आ रही होगी या लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, तो वहां से भी देख लेना कि कैसे प्रॉपर Sensitivity रखनी है या फिर क्या Sensitivity होनी चाहिए। बट अगर आप चाहते हैं कि आपका एक्यूरेट जैसे और कॉम्पिटिटिव प्लेयर खेलते हैं तो उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। Sensitivity सबकी सेम होती है, बस थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको कि आपका फ़ोन शेक ना हो या फिर जो आपको आदत पड़ी हुई थंब से वो आदत आपकी छूट जाए। तो gyroscope से बिल्कुल कंट्रोल करने की कोशिश करना, बिल्कुल जीरो रिकॉइल होना चाहिए आपको। तो उसके बाद आपको एम ट्रेसिंग की और साथ ही साथ में एम ट्रांसफर की, ये तीनों प्रैक्टिस आपको करनी है। अब ये कैसे होती है मत पूछना, क्योंकि मैंने लाखों वीडियो बना दी, लाखों तो नहीं बट हाँ मैंने वीडियो चार पांच बना रखी है इस चीज़ के ऊपर, अगर आपने नहीं देखी तो वही लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, आई बटन में भी आप देख लेना। उसके बाद हम बात करते हैं थ्री एक्स की। तो आपका थ्री एक्स स्टेबल होना चाहिए। देखो एक्यूरेट का क्या सीन होता है, क्लोज रेंज में एक्यूरेट स्प्रे काम आता है, बट स्टेबल एम जो होता है ना आपका, तो कई बार आपके गाड़ी पे जो स्प्रे देते हो ना तो उसमें भी आपका बहुत काम आता है अगर आपका स्टेबल स्प्रे है तो। आपको स्टेबल स्प्रे देना है उस चीज़ के ऊपर। अब क्या होगा कि यार एक्यूरेट और स्टेबल एक ही बात होती है, एक ही बात होती है, बट कहने का मतलब ये है कि कई बार बंदा लेफ्ट राइट हो जाता है ना तो आपको दिक्कत पड़ सकती है उस चीज़ में, क्योंकि आपका स्कोप थ्री एक्स होता है, उसके मुंह पे खुलता है, तो अगर आप वो लेफ्ट राइट हो गया ना तो आपका एम खराब होगा। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि स्टेबल यानी कि लेफ्ट राइट थोड़ा बहुत तो चलता है थ्री एक्स, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं फोर एक्स की, तो फोर एक्स की भी सेम यही है, सिक्स एक्स की भी सेम यही है। उसके बाद हम बात करते हैं जो आप सब सीखना चाहते हैं और कहीं ना कहीं ना आपको ये वो चीज़ नहीं मिलेगी जो मेरी वीडियो में आपको मिल जाएगी, यानी कि गाड़ी से बंदे अगर आपको उतारने हैं तो, तो उसके लिए मैं आपको स्पेशली एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि बहुत जल्दी मैं वो वीडियो लेके आने वाला हूँ। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा हंड्रेड मीटर स्प्रे। अब हंड्रेड मीटर स्प्रे में आपको दिक्कत क्या आती है मैं आपको बताता हूँ। आप कोशिश करते हैं कि बिल्कुल एक्यूरेट स्प्रे हो, तो एक्यूरेट स्प्रे हंड्रेड मीटर में ना थोड़ा कंफर्टेबल नहीं होता, क्योंकि क्या होता है कि बिल्कुल खड़े होकर आप स्प्रे दे रहे हो ना तो कभी-कभी प्रॉब्लम आती है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्राउच और पीक भी आप कर सकते हैं, जिससे आपका वर्टिकल जो रिकॉइल होता है ना, यानी लेफ्ट राइट जो होता है वो आपका बंद हो जाएगा। उसके बाद आप तीन सौ जो स्प्रे देते हो, तीन सौ या अबोव में, तो उसमें आप प्रोन होके स्प्रे दे। मैं तो आपको बेस्ट बोलता हूँ, प्रोन होके स्प्रे दे, खड़े होके मत देना स्प्रे कभी भी, क्योंकि तीन सौ मीटर में क्या होता है, अगर बंदा लेफ्ट राइट भी कर रहा है ना तो आपका एम खराब होगा और कहीं ना कहीं कोई उसका दूसरा बंदा आपको मार सकता है उस चीज़ में, तो आपका डिसएडवांटेज उसमें है। तो प्रोन होके मारना, मेरी गारंटी है पाँच छः गोली में उसको ख़त्म कर दोगे। तो होप आपको ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए। अगर आपको कुछ भी समझना है तो कमेंट कर देना, मैं आपके लिए बैठा हूँ। और भाई लोग एक खुशखबरी है आपके लिए, जो वीडियो नहीं डाल रहा था मैं बहुत दिनों से, तो वो दिक्कत थी, आईपैड ख़राब हो चुका था, अभी भी ख़राब है, बट मैं आपके लिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को पता है मेरे चैनल भी ग्रोथ बंद हो चुकी है और आपको भी मज़ा नहीं आ रहा, तो इसीलिए मैं आपके मज़े के लिए लाइव स्ट्रीम शायद वापस स्टार्ट कर दूँ। और साथ ही साथ में आप कमेंट करना कि गेम प्ले वीडियो आनी चाहिए कि नहीं, क्योंकि मैं game play video, comedy game play video लाने वाला हूँ। तो अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट तो ज़रूर करना और, और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। So bye bye guys, take care and peace out and keep practicing.
मैंने कहना था जो मैंने कह दिया, मैंने सहना था जो मैंने सह लिया। आया हूँ मैं करने दूर अब तुम सबकी ये गलत फहमियाँ। देवियों और सज्जनों, कानों को ढको, मुझे ना सुनो। मुझे Facebook इंस्टा की नहीं चिंता, किसी पे भी फॉलो ना करो। मेरा नाम लेके तो गालियाँ, मुझको ना दो तालियां। मैंने सबका ही फ्यूचर प्लेट में रख के काट काट के खा लिया। सड़कों पे फिरता हूँ चौड़े से, खुश रह लेता हूँ थोड़े से। जिनको भी लगता है उन्होंने बनाया मुझे वो सारे मेरे।